ताज़ा तरीन खबरों के लिए Prime News24 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ।
नमस्कार, मैं निकिता और आप देख रहे हैं Prime News24. जनपद अमरोहा के गजरौला थाना क्षेत्र के बृजघाट चौकी के समीप पुलिस की मानवता बहुत ही शर्मसार नजर आई। बीती रात्रि में गजरौला में नेशनल हाईवे पर आईएमएस कॉलेज के सामने एक शव को वाहन रात भर रौंदते रहे और पुलिस आराम से चैन की नींद सोती रही। रविवार की सुबह करीब सात बजे सूचना पर पुलिस ने शव को फावड़े की सहायता से सड़क से खुरच कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। उत्तर प्रदेश के जनपद अमरोहा के थाना क्षेत्र गजरौला में नेशनल हाईवे पर रविवार सुबह दिलो दिमाग को झंझोड़ देने वाली घटना सामने आई। हाईवे पर जल्दी निकलने की आपाधापी में हादसे में मृत बदनसीब को वाहन पूरी रात रौंदते रहे। घटना के बाद किसी ने भी शव का सम्मान करने की जहमत नहीं उठाई। यहां तक कि रात भर गश्त करने वाली पुलिस को भी इसकी भनक तक नहीं लगी। उधर हाईवे से गुजरने वालों ने भी पुलिस को सूचना देना जरूरी नहीं समझा। रविवार सुबह सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। शव इतनी बुरी तरह से कुचला जा चुका था कि उसकी शिनाख्त करना पुलिस के लिए आसान नहीं होगा। शनिवार की देर रात राष्ट्रीय राजमार्ग पर आईएमएस कॉलेज के सामने एक व्यक्ति की अज्ञात वाहन की टक्कर लगने से मौत हो गई। हादसे की भनक किसी को नहीं लगी, जबकि पुलिस रात को हाईवे पर गश्त भी करती है। शव हाईवे पर ही पड़ा रहा। रात भर वाहन शव को रौंद कर गुजरते रहे। रविवार की सुबह घटना की सूचना किसी राहगीर ने पुलिस को दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को सड़क से खुरच कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। Prime News24 के लिए अमरोहा से काविंदर सिंह की रिपोर्ट।